Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। मेरे बड़े भाई बहनों को चरण स्पर्श, छोटों को ढेर सारा प्यार। मैं शबनम स्वागत करती हूँ अपने न्यू ब्लॉग में आप सभी का। आप सब कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो आज आप सभी को कराते हैं अपने छोटे से घर का Home tour. तो आइए आप सभी को दिखाते हैं अपना घर। तो ये हमारा मेन गेट है, तो यहाँ से हम लोग चलते हैं, दिखाते हैं। तो बहुत ही छोटा सा घर है। तो आप सभी ने बहुत ही रिक्वेस्ट की कि आप दीदी अपना घर दिखाइए, घर दिखाइए, कैसा आपका घर बना है। लेकिन हर वीडियो में हम अपना घर तो दिखाते ही हैं ज़रूर ही, लेकिन थोड़ा बहुत दिखा पाते हैं कि कहीं इस कोने का दिखाते हैं तो कहीं उस कोने का दिखाते। तो आज आप सभी को पूरा अपना घर दिखाते हैं एक साथ में ही। तो ये है हमारा कमरा छोटा सा, तो बहुत ही छोटा सा कमरा है। इसमें सिंगल बेड पड़ा हुआ है और एक तरफ है बक्सा हमारा छोटा सा रखा हुआ है। और उसके बाद में उसके आगे है बरामदा। तो दो कमरे हैं, एक हमारा है, एक हमारी देवरानी जी का कमरा है। और इधर आप सभी को ले चलते हैं किचन में। बरामदे के आगे किचन बना हुआ है, छोटा सा बिल्कुल किचन बना है। तो किचन में आप सभी को दिखाते हैं। ये हमारा एक छोटा सा किचन है, बहुत ही कम जगह में बना है। तो इसी वजह से यहाँ पर हम लोग बिल्कुल भी बैठकर खाना नहीं बना पाते हैं और खड़े खड़े भी बनाओ तो बहुत ही पतली सी हमारी किचन में पटिया पड़ी हुई है, तो उस पर भी बनाते हुए नहीं बनता है क्योंकि सारा सामान नहीं आ पाता है इसमें। और आटा चावल हमारा ये पटिया के नीचे रखा हुआ है। इसमें बड़ी वाली टंकी में आटा रखते हैं और ये बाल्टी में रखते हैं चावल। और इधर आज हमारा बना हुआ है दाल चावल। और इधर सारे हमारे डिब्बे रखे हुए हैं, जो भी मसाले, चीनी जो भी होती है, तेल, तो सारे मसाले रखे हुए हैं। और मेरी रखी हुई है मिक्सी सामने। तो बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं, सो वो हम सारी चीज़ें रसोई में ही रख देते हैं सेट करके, तो आराम से रखी रहती है। और ये है हमारा दूसरा वाला कमरा, इसमें रहती हैं हमारी देवरानी जी, तो वो इस समय नहीं है तो ये खाली ही पड़ा रहता है। तो वो आप सभी को खोल कर नहीं दिखाया है, लेकिन बहुत छोटा सा ही कमरा वो भी है, जितना बड़ा हमारा है उतना बड़ा वो कमरा भी है। और आप सभी को ले चलते हैं अब बाहर। तो ये झालर हमने बनाई हुई थी गेट पर, ये बहुत ही अच्छी लग रही है। तो आप सभी को ले चलते हैं हम अपनी रसोई में, जो कच्ची वाली रसोई है तो उसमें ले चलते हैं, वो भी आप सभी को दिखा देते हैं। वैसे तो रोज़ ही देखते हो लेकिन बाहर का नहीं देख पाते हो। तो बाहर से कुछ इस तरीके की दिखती है और ये बाहर के लिए गेट है। तो यहाँ से हम लोग बाहर के लिए कहीं भी कोई जाता है तो इधर से ही जाता है ज़्यादातर। और आप सभी को ले चलते हैं अंदर। तो बहुत ही छोटा सा इसमें दरवाज़ा लगा हुआ है, क्योंकि दरवाज़ा ये बाद में बनाया गया है दीवार से कोर कर, तो इसी वजह से इसमें बिल्कुल सर को नीचे करना पड़ता है, तभी हम लोग अंदर घुस पाते हैं रसोई में। तो ये हमारी रसोई रही।
इसमें दो अलमारी मतलब खाने वाली बनी हुई हैं और दो हमारे चूल्हे रखे हुए हैं रसोई में। तो ये तो आप सभी को पता ही है क्योंकि रोज़ ही देखते हो यहीं पर हम खाना बनाते हैं। और ये इधर साइड में दीवार पर हमने लगवा ली है लाइट, क्योंकि यहाँ पर कम धुआं रहता है और उधर साइड में ज़्यादा धुआं आता है तो बल्ब पर धुआं नहीं लगेगा। तो हमारा बल्ब भी जल रहा है सही से। और आप सभी को अब दिखाते हैं, हम बाहर ले चलते हैं, जो हमारे यहाँ पीछे वाला घर है तो वहाँ पर ले चलते हैं। और ये हमारा मेन गेट, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का नज़ारा है। और आरोही भी आ गई हैं, तो आरोही भी <laughs> खड़ी हो गई हैं और ये कुछ बातें कर रही थी, लेकिन हमने आवाज़ को बंद कर दिया है क्योंकि बहुत सारी आवाज़ें इधर उधर से आने लगती हैं तो अच्छा नहीं लगता है। बाय कर रही हैं, नमस्ते भी बोल रही थी आप सभी से। और फिर आप सभी को ले चलेंगे। आप लाइक ज़रूर कर देना क्योंकि आरोही बोल रही थी लाइक करने के लिए। और आप सभी को ले चलते हैं पीछे वाले घर को, तो यहाँ से हम लोग चलते हैं पीछे के लिए। तो यहाँ पर कई बार आप सभी को दिखाया है, झाड़ू वाड़ू भी हम लगाते हैं, लिपाई पुताई भी करते हैं। तो ये सारी जगह हमारी ही है जहाँ से हम लोग निकलते हैं। और ये हमारी दीदी जी का घर है, मतलब जेठानी का। तो अभी यहाँ पर उस दिन आप सभी को दिखाया था इनके घर का भी थोड़ा सा लुक के इनका घर लिसा पुता हुआ है, फर्श वर्श है, पूरा ओके है, घर बना हुआ है। लेकिन हमारा अभी तक नहीं बन पाया है, हमारा तो आधा आधा सा बना हर जगह पर पड़ा हुआ है। तो ये है पीछे का, जो पीछे वाला हमारा घर है। तो यहाँ भी आप सभी को दिखाते हैं, यहाँ भी हम लिपाई पुताई करते रहते हैं। आप सभी को दिखाया है लेकिन पूरा नहीं दिखा पाया। इधर सारे लोग बैठे हुए हैं, पापा खाना खा रहे थे, बुआ खड़ी हुई हैं, सारे लोग बैठे हैं। और इधर आप सभी को अंदर ले चलते हैं। तो इधर ये साइड में कच्चे बने हुए हैं, उसके ऊपर से छप्पर पड़े हुए हैं। तो हमारे यहाँ सारे लोग छप्पर अप्पर बना लेते हैं, तो इस तरीके से कुछ डाल लेते हैं। गर्मियों के लिए बहुत ही आराम रहती है, छप्पर के नीचे रहो तो बिल्कुल भी गर्मी नहीं लगती है, ठंड में थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है। यहाँ पर भी बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि काफ़ी जगह पड़ी हुई है हमारी और बड़ी अम्मा की सारी जगह पड़ी है यहाँ पर, और बहुत सारी जगह हो जाती है। यहीं पर हमारे जानवर बंधते हैं इधर साइड में, ये यहाँ पर चारा वारा खिलाया जाता है। शाम को यहीं पर बंधते हैं, दिन में तो बगिया में रहते हैं। तो और इधर आप सभी को दिखाते हैं, ये भी एक कमरा हमारा बना हुआ है छोटा सा, और इधर ऊपर पड़ी हुई है टीन, और इधर बहुत सारा सामान भरा हुआ है क्योंकि जो भी हमारे काम की चीज़ें नहीं होती हैं वो सारी चीज़ें यहीं पर आ जाती हैं। तो ज़्यादातर चीज़ें यहीं पर रहती हैं जो भी कबाड़ की चीज़ें होती हैं। तो दिखाते हैं यहाँ का भी आप सभी को, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आप सभी को मिल जाएंगी। और ये लगा है पंखा, क्योंकि यहाँ पर गर्मियों में बहुत ही गर्मी लगती है, टीन पड़ी हुई है, तो इसी वजह से यहाँ पर आरोही के पापा ने गर्मियों में ही ये पंखा लगाया था, इसी साल लगाया है। और ये सारी चीज़ें इधर रखी हुई हैं पटिया पर।
और इधर मच्छरदानी भी लगी हुई है क्योंकि बुआ यहाँ पर लेटती हैं। और भी सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर रखी हुई हैं। और इधर आरोही देखो शैतानी दे रही थी। और इधर आप सभी को अब ले चलते हैं बगिया को। तो यहाँ पर ये जो सरकारी नल लगते हैं हैंड पाइप, तो वो यहाँ पर ख़राब हो गया है, तो वही संभाला जा रहा है। सारे लोग लगे हुए हैं संभालने में। और इधर ये चलते हैं, हम आ रहे थे पीछे, ये आ गए थे थोड़ा सा आगे। तो यहाँ पर सारे लोग थे तो इसी वजह से हमने मुंह को झाँक लिया था। और चलते हैं, सारे लोग अपने अपने काम में लगे हुए हैं, गोबर वोबर को पाथ रहे हैं। यहाँ पर सारे कंडे अंडे पत्ते हैं, तो यहीं का आप सभी को दिखाते हैं हम जब भी गोबर वोबर पाथने के लिए आते हैं। और बहुत सारे जानवर बंधे हुए हैं यहाँ पर, तो आप सभी को ले चलते हैं। और जब भी हम जा रहे थे तो सारे लोग देख रहे थे इधर साइड में ही, क्योंकि हमारा वीडियो पीछे से बन रहा था, तो इसी वजह से सारे लोग मुड़ मुड़ कर देख रहे हैं हम ही को। और इधर सारे सारे लोगों के कंडे पथे हुए हैं, बहुत बहुत सारे लोगों ने कंडे बना लिए हैं। तो चलते हैं आप सभी को बगिया को। और ये हमारा कोने पर ही ये नल लगा हुआ है बगिया के, तो दिखाते हैं आप सभी को बगिया का भी, क्योंकि दिखाते तो हर बार में हैं लेकिन दिखा देते हैं फिर से। तो पूरा आप सभी को Home tour कराएंगे, घर से लेकर बगिया तक का आप सभी को Home tour कराएंगे। तो जहाँ जहाँ भी हम ब्लॉग बनाते हैं वहाँ वहाँ का आप सभी को दिखाएंगे। तो यहाँ पर भी हम लोग कपड़े धोते हैं, तो इसी वजह से यहीं पर हम लोग बैठकर कपड़े धुलते हैं। तो बहुत ही अच्छे अच्छा सा यहाँ पर का आता है, बिल्कुल हरा हरा सा। तो ये वाला नल हमारा बहुत ही अच्छा चलता है और बहुत अच्छे से पानी भी देता है। और जो नल हमारे घर पर लगा है उसमें बिल्कुल भी पानी नहीं निकलता है, तो इसी वजह से रोज़ हम यहीं पर कपड़े धुलने के लिए आते हैं। तो सारी चीज़ें यहाँ पर जो भी पेड़ वेड़ खड़े हैं, पेड़ पौधे, वो हरे भरे से हो गए हैं। और ये जो हमारा नींबू का पेड़ खड़ा है ये सूख गया है, क्योंकि इसमें पता नहीं क्या हो गया है। तो इसमें इस वर्ष नींबू भी नहीं आए थे और सूख गया है, पूरा का पूरा सूख गया है, सारे पत्ते गिरने लगे हैं। और यहाँ पर पड़े हुए हैं कपड़े, क्योंकि दीदी भी यहाँ पर धुलती हैं, कभी-कभी धुल लेती हैं वो भी। घर में जिसके जिसके नल लगे हैं उनमें पानी बिल्कुल भी नहीं निकलता। और आ गए हैं इधर बगिया के अंदर, तो इधर आप सभी को दिखाते हैं। ये पीछे हमारी मड़ैया पड़ी हुई है और इसमें भूसा भरा था, तो इस समय ख़त्म हो गया है और बहुत सारा भूसा आ जाता है इसमें। जो जानवर के लिए चारा आरा होता है वो इसी में रख दिया जाता है और लकड़ी फकड़ी भी थोड़ी बहुत रखी हुई है इसमें। तो आप सभी को इधर दिखाते हैं, यहाँ पर जानवर दिन में चारा खाते हैं, तो यहाँ पर ये नाद बनी हुई है। और इधर सारे जानवर दिन में उसके बाद में चारा खिला दिया जाता है, उसके बाद में ये सारे इधर बांध दिए जाते हैं, आराम करते हैं दिन भर। और इधर सारे लोग अपने अपने खेतों में काम कर रहे हैं, तो आप सभी को दिखाते हैं इधर।
और इस समय ज़्यादातर खेत सारा सारे के सारे खाली पड़े हुए हैं, क्योंकि इधर जो किनारे गांव के होते हैं खेत उसमें कोई फसल अच्छे से नहीं हो पाती है। और इधर जानवर भी बहुत जल्दी से आ जाते हैं और गाय भी आ जाती हैं कभी-कभी, तो सारी फसल ख़राब कर देती हैं। तो हेलो दोस्तों,
बोलो।
हेलो चाचा, नमस्ते।
नमस्ते करो, नमस्ते, हाथ जोड़े।
कि वीडियो लाइक करना,
वीडियो लाइक करना,
मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना,
मेरे चैनल में सब्सक्राइब करना।
ऐसे ऐसे करके बताया। बाय।
बाय कर लो,
हाँ इधर देख के, इधर इधर।
बाय करो।
हम्म।
बगिया से आ गए हैं घर पर, तो आप सभी को दिखाते हैं छत पर का भी। तो इधर आ गए हैं छत पर। तो जैसे ही हमारा छोटा सा घर है वैसे ही छोटी सी हमारी छत है, लेकिन छत पर ज़्यादा बीच लगता है क्योंकि जो हमारी दीदी की छत है वो एक में ही जुड़ी हुई बनी है, तो इसी वजह से काफ़ी जगह हो जाती है। और ये है हमारे गांव का कुछ इस तरीके का नज़ारा। तो किसी किसी के तो पक्के पूरे के पूरे पक्के घर बने हुए हैं, लेकिन किसी किसी के कच्चे भी बने हैं और छप्पर अप्पर भी पड़े हुए हैं, ऊपर छत के ऊपर भी मड़ैया अड़ैया पड़ी हुई हैं। और हमारा जो घर है बिल्कुल बगिया के किनारे है, तो ये हमारा घर ये है। और ये सारे इधर उधर मकान बने हुए हैं, तो काफ़ी लोगों के पक्के भी बने हैं। और एक खटिया पड़ी रहती है छत पर, और भी सामान थोड़ा बहुत रखा रहता है, लकड़ी वकड़ी रखी रहती हैं और थोड़ी सी रखी हुई है। अभी भी हमारी छत पर मूंगफली रखी हुई है, वो अच्छे से पन्नी से झाँक कर रख दी गई हैं क्योंकि बंदर अंदर आ जाते हैं कभी-कभी, तो इसी वजह से पन्नी से झाँक दी गई हैं, तो बंदर को नहीं दिखेगी, तो बंदर भी नहीं आएंगे इतनी जल्दी से। और सारे लोगों के कपड़े वपड़े सूख रहे हैं और दूध दूध भी उबल रहा है क्योंकि छत पर ही सारे लोग उबाल लेते हैं हमारे यहाँ दूध दूध को। जिन लोगों के पक्के मकान बने हैं वो लोग छत पर ही दूध को उबालते हैं, क्योंकि अगर नीचे उबालें तो धुआं भर जाता है घर में, पूरे घर में, तो इसी वजह से छत पर ही उबालते हैं सारे लोग दूध। और इधर मूंगफली बड़ी अम्मा की भी रखी हुई है और ये इधर बड़ी अम्मा का घर बना है। सारे लोगों के कपड़े वपड़े सूख रहे हैं इस समय और धूप भी बहुत ही अच्छे से आज निकली हुई है। और इधर साइड में हमारा रखा हुआ है चूल्हा और रखी हुई है थोड़ी सी मिट्टी भी, क्योंकि उस दिन बच गई थी मिट्टी, वो वाली मिट्टी हमने यहीं पर, पीली वाली मिट्टी थोड़ी सी बची थी तो यहीं पर रख दी है। और इधर का नज़ारा, इधर सारे लोगों के पक्के मकान बने हुए हैं और बहुत ही अच्छे से मकान बने हैं। तो गांव में भी काफ़ी सारे लोगों के जहाँ तक है पक्के मकान बन गए हैं। और यही है हमारा एक छोटा सा घर। तो आप सभी को अब तो पता ही चल गया होगा कि कैसा है हमारा छोटा सा घर। और घर से लेकर हमने बगिया तक का आप सभी को दिखा दिया है। तो आज का ब्लॉग हमारा दोस्तों कैसा लगा comment में ज़रूर बताना। और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ही कर लें। कल फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्कार।